तो दोस्तो आप सभी का वापस से स्वागत है मेरे व्लॉग में दोस्तो आज हम बात करने जा रहे हैं S23 के बारे में क्या 2024 में S23 लेने एक सही डिसिजन होगा और क्या ये एक value for money product है तो जानते हैं इसके बारे में आज detail में इस वीडियो में मेरी request है कि दोस्तो आप इस वीडियो को अन तक ज़रूर देखिएगा तो दोस्तो S23 एक compact size का काफी premium और powerful phone है जो कि Snapdragon 8 Gen 2 processor के साथ आता है जिसे Samsung द्वारा overclock किया गया है यानि कि ये normal 8 Gen 2 processor से भी ज़्यादा तेज है जिस वज़े से इसकी performance काफी smooth और fast है और भही अगर दोस्तो इसके display की बात की जाए तो भही ये phone 6.1 inch के dynamic AMOLED 2X display के साथ आता है ये एक full HD plus display है जो आपको movie watching के दौरान काफी अच्छा फील कराएगा तो दोस्तो अब इसकी app opening speed को test कर लेते हैं सबसे पहले हम Instagram को open कर लेते हैं अब Amazon app को open कर लेते हैं आप देख पारे हूं कि कितना quickly ये open कर रहा है apps को देखिए इसने telegram app को कितना जल्दी open किया है देखिए ये Google Chrome को भी काफी fast open कर रहा है इसका processor काफी fast है जो आपको multitasking और video editing जैसे कामों में काफी helpful रहेगा ये display AMOLED होने के साथ 120Hz के refresh rate पर भी work करता है तो आपको scrolling के समय ये काफी smooth feel होगा अब चलिए इसके camera के बारे में बात कर लेते हैं इसमें आपको flashlight के साथ 3 camera module देखने को मिल जाएगे जिसमें से इसका primary camera 50 megapixel का है ये एक wide camera lens है जिसका aperture 1.8 है और साथ ही आपको इसमें 12 megapixel का ultrawide camera और 10 megapixel का telephoto camera देखने को मिल जाएगा तो चलिए अब camera features की बात कर लेते हैं camera open करते हैं आपको इसमें काफी सारे modes देखने को मिल जाएगे more पर click करने पर आपको और भी सारे modes देखने को मिल जाएगे इसमें आपको एक director view का option show होगा जिससे आप एक ही time पे front और back दोनों camera को use कर सकते हैं दोस्तों ये कुछ indoor और outdoor camera samples है और इसमें आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इसका camera कितना अच्छा है तो friends अब आपको मैं इसकी low light performance भी दिखा देता हूँ इसका low light performance भी काफी अच्छा है दोस्तों कुछ ये low light samples मैंने आपके साथ share किये है आप इससे idea लगा सकते हैं कि इसका low light performance भी काफी अच्छा है अब बात का लेते हैं इसके display के बारे में full HD plus dynamic AMOLED 2X display होने के साथ ही इसमें आपको inbuilt fingerprint sensor देखने को मिल जाएगा ये एक ultrasonic fingerprint sensor है जो की काफी fast है इसके display की density 425 ppi है जो आपके movie watching experience को काफी जादा अच्छा कर देता है S24 की तरह ही आपको इसमें काफी सारे AI features भी देखने को मिल जाएगे जिन मेंसे एक काफी जादा useful feature है circle to search ये feature home button पे long press करने के बाद activate हो जाता है और इसके बाद आप किसी भी चीज या product पर circle करकर उसके बारे में information जान सकते है दोस्तों ये phone IP68 water and dust resistance rating के साथ आता है जो 1.5 मीटर गहरे पानी में आदे घंटे तक रह सकता है अब चलिए phone की speakers की बात कर लेते हैं इस phone में आपको दो speakers provide किये जा रहे है जिन में से एक speaker इसके display के under है और दूसरे speaker इसके bottom side में located है जिनकी sound quality flagship level की है आइडिया के लिए आप इस sample को सुन लीजिए इस phone में आपको wireless charging के साथ ही reverse wireless charging का option भी provide किया जा रहा है तो चलिए अब इस phone के price की बात कर लेते हैं online market में आपको ये phone 50,000 से लेकर 40,000 के price bracket के अंदर मिल सकता है दोस्तो Amazon और Flipkart में आपको ये phone 50,000 से भी कम price में बड़े ही आसानी से मिल सकता है और credit card offers और discount लगाने के बाद आपको ये और भी कम price में मिल सकता है ये phone दो variants के साथ आता है एक है 128GB storage और 8GB RAM और दूसरा है 256GB storage और 8GB RAM तो मैं आपको recommend करना चाहूंगा कि आप 256GB और 8GB storage option के साथ जाएगा क्योंकि उसमें आपको UFS 4.0 देखने को मिल जाएगा जो data transfer और storage में काफी ज़्यादा fast और efficient है तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि ये video आपके लिए helpful रही होगी और आप decide कर पाएंगे कि क्या 2024 में S23 आपके लिए एक better choice है तो दोस्तों ऐसे ही और videos देखने के लिए प्लीज मेरे channel को like, share और subscribe करें